इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ये Pantoea tagorei क्या चीज़ है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, रिसर्चर्स जो थे विश्व भारती यूनिवर्सिटी के, उन्होंने आइडेंटिफाई किया एक बैक्टीरिया जिसका नाम उन्होंने रखा था, रखा है पेंटोया टेगोरिया, टेगोरी करके, ठीक है। ये असल में ये जो बैक्टीरिया है ना, ये प्लांट ग्रोथ करता है, ठीक है, मतलब प्लांट ग्रोथ को प्रमोट करता है। और ये जो बैक्टीरिया जो मिला है, ये मिला है आपका जो झारिया कोल माइन है, ठीक है, वहाँ पे जो सॉइल पाए जाते हैं, वहाँ पे जो मिट्टी है, वहाँ पे ये जो बैक्टीरिया है पाया गया है। और ये जो झारिया कोल माइन है ये कहाँ है? झारखंड में, ठीक है। तो ये जो Pantoea tagorei करके है, ये नाम रखा गया है रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं, उनके नाम पे रखा गया है। ये जो, ये जो बैक्टीरिया है, इसका, इसका खास बात क्या है? पहला चीज़ ये कि ये क्या करता है कि जो पोटेशियम होता है, ठीक है, सॉइल में जो पोटेशियम होता है उसको एक्सट्रैक्ट करता है, ठीक है, और एक्सट्रैक्ट करने के बाद में उसको सॉल्युबाइ-, सॉल्युबलाइज करता है, ताकि फ-, जो पोटेशियम है उसको आसानी से, क्या बोलते हैं, जो पेड़ है, प्लांट है, वो उसको आसानी से एब्जॉर्ब कर सके और अपना ग्रोथ कर सके। तो पोटेशियम को वो सॉल्युबलाइज करता है, साथ ही साथ वो फास्फोरस को भी सॉल्युबलाइज करता है, ये जो बैक्टीरिया है Pantoea tagorei. उसके बाद क्या है, ये नाइट्रोजन जो है वो ज़मीन में डालता है, जो कि इससे क्या होता है कि जो सॉइल है उसका जो न्यूट्रिएंट है वो रिच हो जाता है, जिससे, जिससे ये होता है कि जो सिंथेटिक फर्टिलाइजर है उसका यूज़ कम हो जाता है, ठीक। इसका जो बेनिफिट है Pantoea tagorei का वो ये है कि इस बैक्टीरिया की वजह से जो सॉइल के जो न्यूट्रिएंट है वो इम्प्रूव होता है, जिससे क्या होता है कि जो क्रॉप यील्ड है वो इंक्रीज होता है। साथ ही साथ एक तरह से ये सस्टेनेबल और कॉस्ट इफेक्टिव एग्रीकल्चर भी है। क्यों? क्योंकि एक तो ये क्या बोलते हैं आपका बायो फर्टिलाइजर है जो कि सस्ते में ही मतलब मिल जा रहा है, साथ ही साथ जो केमिकल फर्टिलाइजर्स था उसका यूज़ कहीं ना कहीं जिस, अ, उसका यूज़ कहीं ना कहीं बंद हो जाता है, उस पर जो खर्च है वो कम हो जाता है। तो ये इसका, इस बैक्टीरिया का क्या बोलते हैं, बेनिफिट है। तो ये हो गया आपका Pantoea tagorei का टॉपिक।